Hey guys, welcome to my channel ABROCKZZ Teams. CONMEBOL Champions League का एक मैच हो रहा है EST vs EVM के बीच छः घंटे पैंतालीस मिनट के बाद एक मैच में चीज़ बतानी थी। ये मैच की टाइमिंग ना थोड़ी लेट है, मतलब अगर आपने, कई लोग मुझे बोलेंगे कि भाई हम तो अलार्म लगा के खेल लेंगे, ठीक है वो खेल सकते हैं, लेकिन मैं ये मैच कवर नहीं कर रहा, लेकिन मैं इसकी वीडियो बना रहा हूँ और ये मैच जैकपॉट है, ये मैच जैकपॉट है, मैं दो, दो बार बोल रहा हूँ, ध्यान से सुन लो। तो ये मेरा TELEGRAM CHANNEL है, यहाँ पे आप मॉर्निंग में रिजल्ट भेज सकते हो, रिजल्ट भेज सकते हो, कुछ पूछना हो पूछ सकते हो और रिप्लाई इंस्टेंट मिलेगा, क्योंकि बाकियों की तरह नहीं हूँ मैं, ठीक है। तो गाइज़ इस चैनल का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दिया। और गाइज़ हम इस वीडियो के अंदर किसी भी तरह की चीज़ को प्रोत्साहित नहीं कर रहे, वीडियो बहुत ही ज़्यादा सेफ और नॉलेजेबल है। चलते हैं आगे, बात करें पहले सबसे पहले इस मैच की, EST और EVM का जो मैच होगा, इसमें EST जो टीम है, EST team के पास ज़्यादा अपॉर्चुनिटी है, क्योंकि EST team अपनी लीग में नंबर वन पे है, रैंकिंग में नंबर वन, ओए होए, मतलब नंबर एक होना बहुत बड़ी बात है, जबकि EVM अपनी रैंकिंग में पाँचवें नंबर पे है, जो कि पाँच होना भी बहुत सही है। अगर आपकी टीम टॉप फाइव में है तो आपको सैल्यूट है, लेकिन अगर मैं फेवर की बात करूँ तो EST का परला भारी है। तो सबसे पहले मैं बात करूँ गोलकीपर की, यहाँ पे लूँगा फर्नांडो डी पॉल को। फर्नांडो डी पॉल या जे पेना में से एक खेलेगा एंड नेचुरली जो भी खेलेगा हमें लेना पड़ेगा। क्रेडिट इशू इस मैच में एक पैसे का भी मुझे नहीं आया। आगे से अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे लूँगा वेल्डिस को, ब्रूनो वेल्डिस को तो हर बंदा लेगा, ई मनोस को भी हर बंदा लेगा, लेकिन अब, अब यहाँ पे सबसे बड़ा रिस्क कहाँ से शुरू होता है, एक प्लेयर है एक EVM team का जिसका नाम है गाइज एलेक्स, तो और एलेक्स को सब लेंगे, मैं आपको लिख के दे देता हूँ, इस बंदे को हर ओपोनेंट आपका लेके आएगा और मैं जो हूँ इसको नहीं लेने वाला, इस प्लेयर को मैं अपनी टीम में नहीं लेने वाला, जबकि इसलिए ये बहुत बड़ा रिस्क है। और इसकी जगह जो मैं प्लेयर ले रहा हूँ वो है guys a great assister Leonardo Godoy, ज़बरदस्त असिस्ट करता है। कभी I think आपने इस लीग के बारे में सुना नहीं होगा, लेकिन अगर आपने ये ना बहुत छोटा सा, मतलब आप वेन्यू, आप स्टेडियम देखोगे ना फुटबॉल का, तो आप बोलोगे ये क्या बच्चों का स्टेडियम है, लेकिन गेम तो गेम होती है। एंड नग्यूरो की बात करें, यहाँ पे लूँगा फैबिन नग्यूरो को। फैबिन नग्यूरा की जगह आप ले सकते हैं बेल्ट्रन को। देखो पांच डिफेंडर भी खेल सकते हैं, लेकिन हमने चार ही लेने हैं। आगे से मैं बात करूं, मैं यहाँ पे ले रहा हूँ मैथियस पेलेग्रिनी को। इसकी जगह आपका मन मन करेगा कि मैं गुस्टेवो को ले लूँ, आपका मन करेगा कि मैं जुकोई को ले लूँ। तो अगर आपने किसी को लेना ही देन आप जुकोई को ट्राई कर सकते हो, लेकिन पेलेग्रिनी को नहीं छोड़ना। अगर आपने किसी को छोड़ना है तो डिफेंडिंग में छोड़ो। अब मैं आपको समझा रहा हूँ, मैं ये नहीं कह रहा कि छोड़ दो, बट मैं तो नहीं कर रहा, मैं तो छोड़े में रिस्क लूँगा एंड पेलेग्रिनी को अपनी टीम में लूँगा। एंड आगे से बात करें क्यूवस की, जुआन क्यूवस EVM में सबसे ज़्यादा गोल करता है, प्लस ये EVM का पेनल्टी टेकर है। और साथ ही साथ एक प्लेयर है इनका मैड्रिड, इसको I think पता नहीं रेड कार्ड हैंड ओवर हुआ था, क्या हुआ था पिछले मैच में, तो मुझे पता नहीं कि ये लीग खेलेगा कि नहीं, मैं अभी श्योर नहीं, क्योंकि ये लीग में बहुत I think एक साल से भी ऊपर के बाद कवर कर रहा हूँ ये वाले मैचेस, ये वाले ई एस टी और EVM का, इसलिए ज़्यादा इसके बारे में इंफॉर्मेशन है नहीं, इसलिए मैं सेंशियस के साथ हूँ। अब स्ट्राइकिंग का मेन काम होता है जहाँ से मैच जैकपॉट बनता है। स्ट्राइकर स्ट्राइकर ऐसे होते हैं जो मैच को डुबा भी सकते हैं और आसमान तक भी पहुँचा सकते हैं। तो सबसे पहले एल दियाज, मैं हंस रहा हूँ उन लोगों पर जो एल दियाज को नहीं ले रहे। ये चौदह परसेंट सिलेक्शन पता है क्या है, ये विनिंग पॉइंट है। जितनी कम सिलेक्शन उतना अच्छा। आपका ओपोनेंट होगा खाली, आपके पास होगा वो, आपका होगा कैप्टन, वो करेगा गोल, आप सौ पॉइंट आगे। और एल दियास के गोल के चांसेस हैं अराउंड ज़्यादा नहीं सत्तर परसेंट। देखो नब्बे नहीं बोल रहा भाई, सत्तर। और बोसेली है जो वो गोल कम करता है, असिस्ट ज़्यादा करता है, गोल बहुत कम करता है, असिस्ट ज़्यादा करता है। बाकी पेनल्टी टेकर इस टीम का बोसेली है। एंड आगे से बात करें सोसा की, इस्माइल सोसा पे मुझे भरोसा नहीं है, मेरी मजबूरी मुझे इस प्लेयर्स को दिलवा रही है। बाकी इसकी जगह मैं होता तो एल डी यूरिया को लेता, लेकिन मैं इतना बड़ा रिस्क नहीं ले सकता गाइस। पहली मिड नाइट मैच है और, और कोई प्रॉब्लम हो जाए आप स्पेशल जागो, इसलिए मैं सोसा को ले रहा हूँ। एंड आगे से बात करें कैप्टन की, एल दियास मेरा कैप्टन है, वाइस कैप्टन बोसेली। घबराना मत, बेझिझक होके टीम लगाओ, बिना टेंशन के जीतोगे। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।